हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Cool plus system. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Samsung digi touch cool refrigerator के बारे में, जो कि ये सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर है और इसमें कस्टमर का कंप्लेन है कि इस फ्रिज में बिल्कुल ही कूलिंग नहीं हो रही है। और जब मैं आके इसको चेक किया तो इसमें डिस्प्ले पे एरर शो हो रहा है और ये एरर शो होने का क्या कारण है और क्या प्रॉब्लम है वो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इससे पहले अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो दोस्तों जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि ये सैमसंग का digi touch cool refrigerator है और इसमें एरर शो हो रहा है। जैसे कि आपको दिख रहा होगा नीचे से एक दो तीन चार नंबर पे इसका एरर शो हो रहा है और इस कंडीशन में ये फ्रिज जो है बिल्कुल ही स्टॉप हो गया है, यानी कि बिल्कुल ही बंद हो गया है, अंदर में कूलिंग वगैरह नहीं हो रही है। और इस कंडीशन में हम इसके वोल्टेज को पहले चेक करेंगे। जैसे कि इसके पावर बोर्ड में अगर हम चेक करते हैं तो दो सौ बीस वोल्टेज आना चाहिए। इस फ्रिज में दो सौ बीस वोल्टेज तो आ रहा है, लेकिन एरर शो हो रहा है। और जब ये एरर शो होगा तो इसमें कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होगा, कंप्रेसर बिल्कुल ही ऑफ रहेगा। इसके कारण फ्रिज में कूलिंग नहीं होगी। और जब ये एरर शो होगा तो बिल्कुल ही फ्रिज बंद ही रहेगा, खाली डिस्प्ले पे शो करता रहेगा, वो भी एरर। ये जो एरर आपको सामने दिख रहा है, इस एरर का जो मतलब होता है वो डिफ्रोस्ट सेंसर का होता है, जैसा कि ईबप ऑपरेटर में लगा होता है, क्योंकि इसमें रेगुलेटर नहीं होता है और सेंसर ही होता है। तो ईबप ऑपरेटर में अगर सेंसर नीचे के साइड में लगा होता है और उसको अगर आप निकाल के उसके पॉइंट वैल्यू को चेक करेंगे तो वो सेंसर जो है वो ख़राब हो जाता है, उसके पॉइंट वैल्यू जो है वो शो नहीं करते। तो इस कारण से ये जो एरर आ रहा है, ये एरर जो है वो शो करेगा ये डिस्प्ले पे। अगर डिस्प्ले पे एरर ये शो हो रहा है तो यानी कि सेंसर उसका जो है वो शॉर्ट हो चुका है, ख़राब हो चुका है, फिर आपको उसको बदली करने की ज़रूरत पड़ सकती है। आप उसको बदली करेंगे तो पूरा का पूरा ऑटोमेटिकली डिस्प्ले जो है वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा, नॉर्मल कंडीशन में पर आ जाएगा और उसके हिसाब से आपको आपका फ्रिज बराबर चलेगा। लेकिन वोल्टेज वगैरह चेक करके फिर उसके बाद में ही आपको ये वर्क करना है। तो दोस्तों जैसा कि आपको Samsung digi touch cool में आपको दिख रहा होगा कि ये एरर जो है वो सेंसर का प्रॉब्लम है। तो अगर आप सेंसर को बदली करेंगे तो ये प्रॉब्लम बिल्कुल ही सॉल्व हो जाएगा, कोई ऐसी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।